नमश्कर आप सबका हमारे चैनल ग्यान दर ट्रेजर पर स्वागत है इस वीडियो में हम आपको बताने चाहरे हैं इस वास्तु पुरुष के बारे में कि वास्तु पुरुष के क्या फायदे होते हैं बहुत लोग वास्तु पुरुष को जमीन के नीचे है बहुत लोग मंदिर में रखके भी बूजा करते हैं तो देखिए वास्तु जोतिश के नुसार ये जो वास्तु पुरुष है इसका प्रभाव हमारी कारप्रदर्शन, सुभाव, भाग और जीवन के अन्य पहिलूँ पर पड़ता है वास्तु पुरुष का जो प्रभाव है इसका अच्छा प्रभाव पड़ता है सिर्फ ये ध्यान रखना है कि इसका जो सर है ये जो सर है ये जो फेसिंग होगा वह इशान कौन में होगा तो वास्तु पुरुष बहुत ही शक्तिशाली एक तरह का यंद्री कह लीशिए वास्तु पुरुष वास्तु दोस उत्पन होने वाले हानिकारक प्रभाव से निपटने के लिए बहुत प्रभाव साली होता है सभी पाँच तत्वर पित्वी, जल, वायू, अगनी और अंत्रिक्ष के बीच संतुलन बनाकर हमारे घर और काम के अस्थान पर स्मिर्दी, मानसिक, शान्ती, खुशी और सामानजस को प्राप्त करने में मदद करता है वास्तु दूस का इलाज करके उसके जो बुरे प्रभाव है उसे दूर करने मदद करता है सकरात्मक और लाबदायक प्रभाव उत्वन करता है यह वास्तु प्रुश तो निश्यत रूप से आप इसे लेकर अपने घर में अस्थापित कर सकते हैं कुजा पादवरे पंडित को बुला के दिया आप स्थापित करते हैं और अच्छा रहेगा जिकि जो भी यंत्र हो ये भी एक तरका यंत्री समझ लीजिए ये हमारे जीवन में संतुलन और हमारे बाहरी और आंत्रिक वास्तु में सामाजस से बनाए रखता है और इस प्रकार हमारे जीवन में अधिक से अधिक खुशियां जो है बनी रहती है वास्तुवन होनी नुकसान और दुरभाग्य से हमें बचाता है ये घर के साथ साथ काम के अस्थान पर भी उत्तर या पुरुवदिशा में अस्थापित किया जा सकता है और ये मिलेगा आपको शिवागु.com या ओमजा.com पर बेकुल जैन्यून और अर्थन्टिक और आप हमारे चैनल को लाइक करें शेर करें और अपने कमेंट देशिए तन्यवाद्ट